Hello everybody, I S Vashisht welcome you all on the platform of G Centric. पिछले lectures में हमने बेसिक ऑफ कम्युनिकेशन सिस्टम्स के लिए सिग्नल सिस्टम की जो जरूरत पड़ती थी काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। इस लेक्चर में हम एक नया ट्रांसफॉर्म इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं जो आप में से कुछ लोगों ने हो सकता है सिग्नल्स एंड सिस्टम्स के सिलेबस में क्योंकि नहीं होता है इसलिए डिस्कस नहीं किया हो। तो जनरली इसको हम कम्युनिकेशन सिस्टम्स में ही पढ़ते हैं, सिग्नल्स एंड सिस्टम्स में नहीं डिस्कस करते हैं। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस कोई ना सिग्नल्स एंड सिस्टम्स के क्वेश्चन का जो क्वेश्चंस आते हैं उनमें बन करके आता है, और कम्युनिकेशन सिस्टम्स में भी बहुत कुछ क्वेश्चंस नहीं बन करके आते हैं, लेकिन आगे हम कम्युनिकेशन सिस्टम्स डिजाइन करेंगे तो वहां पर इसकी जरूरत पड़ने वाली है। तो ये है Hilbert Transform. हम सिग्नल्स एंड सिस्टम्स में बहुत सारे ट्रांसफॉर्म्स पढ़ते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन टेक्निक हम यूज में लेते हैं। टाइम डोमेन में कोई सिग्नल है उसको फ्रीक्वेंसी डोमेन में ट्रांसफॉर्म करने के लिए इनवर्स ट्रांसफॉर्म हम यूज में लेते हैं, उसी सिग्नल जो फ्रीक्वेंसी डोमेन में है उसको टाइम डोमेन में ट्रांसफॉर्म करने के लिए, ऐसा जानते हैं, ठीक है। हमने यहां पर फूरियर ट्रांसफॉर्म डिस्कस कर लिया है, बाकी ट्रांसफॉर्म्स की हमें कम्युनिकेशन सिस्टम में नीड नहीं होने वाली है, ठीक। Hilbert transformation, Hilbert transform transformation technique है, लेकिन ये टाइम डोमेन सिग्नल को फ्रीक्वेंसी डोमेन सिग्नल में नहीं ट्रांसफॉर्म करती है। ट्रांसफॉर्म का मतलब होता है ना रूपांतरण, रूप चेंज करना है, है वही चीज लेकिन रूप चेंज कर ले। तो ये टाइम डोमेन सिग्नल को दूसरे फ्रीक्वेंसी डोमेन वाले सिग्नल के रूप में नहीं चेंज करती, बल्कि एक टाइम डोमेन सिग्नल को दूसरे टाइम डोमेन सिग्नल में चेंज कर देती है। तो Hilbert Transform हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। और Hilbert Transform खत्म होने के साथ हमारा जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है कम्युनिकेशन सिस्टम्स के लिए वो कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो आप Hilbert Transform के लिए कह सकते हैं this is the transformation technique which transform a time domain signal to another time domain signal. क्योंकि ये टाइम डोमेन से फ्रीक्वेंसी डोमेन में नहीं कर रहा है, टाइम डोमेन से दूसरे टाइम डोमेन सिग्नल में ट्रांसफॉर्म कर रहा है, इसलिए इसका कोई इनवर्स ट्रांसफॉर्म नहीं होता है। Hilbert Transform का इनवर्स Hilbert Transform नाम की कोई चीज नहीं होती है। अब क्वेश्चन आया जाता है, चलो ठीक है मान ली बात है, अब Hilbert Transform हमें करना है तो कैसे करना है, क्यों जरूरत पड़ती है, ये तो हम कम्युनिकेशन सिस्टम्स जब डिजाइन करेंगे तो क्लियर होगी चीज। तो देखिएगा Hilbert Transform क्या होता है। मान लिया ये है Hilbert ट्रांसफॉर्मेशन करने वाला टूल, Hilbert transformer. इसमें आप एक इनपुट सिग्नल अप्लाई करते हैं एक्स टी, ये इसको ट्रांसफॉर्म कर देता है दूसरे सिग्नल में जो कि टाइम डोमेन में ही है, उसको मैं बोल रहा हूं वाई टी, टी में ही है, एफ में नहीं है, ओमेगा में नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये वाई टी सिग्नल जो होता है ये एक्स टी सिग्नल को ट्रांसफॉर्म कर रहा है, तो ये एक तरह से इस हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मर का आउटपुट है। कुछ रिलेशनशिप होना चाहिए इस एक्स टी के साथ, तो रिलेशनशिप क्या होता है समझिएगा। Hilbert transformer, Hilbert transformation is the transformation in which each and every frequency component of signal xt। अब आप बोलोगे फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट क्यों बोल रहे हो सर आप, ये तो टाइम डोमेन में। भाई हर सिग्नल फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स होते ही होते हैं ना उसमें, तभी तो हम बोलते हैं कि हर एक टाइम डोमेन सिग्नल का कुछ फ्रीक्वेंसी डोमेन एक्सप्रेशन होता है। इस टाइम डोमेन सिग्नल का कुछ फ्रीक्वेंसी डोमेन एक्सप्रेशन जरूर रहा होगा, एक्स ऑफ जे ओमेगा बोल लें आप या एक्स ऑफ ओमेगा बोल लें। उस में अगर फ्रीक्वेंसी डोमेन में इसका कुछ ना कुछ फॉर्म रही होगी तो कुछ फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स भी रहे होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं एक्स टी सिग्नल को कंसीडर कर लूं कि यह है five cos two hundred pi t plus three cos hundred pi t, तो आप बोलेंगे इसमें फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स हैं, कौन कौन सी फ्रीक्वेंसी पर कंपोनेंट्स हैं, ओमेगा की फॉर्म में बोलूं तो 200 पाई और दूसरा फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट है 100 पाई। आप हर्ट्ज की फॉर्म में फ्रीक्वेंसी बोलना चाहते हैं तो 100 हर्ट्ज एंड दूसरी फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट है 50 हर्ट्ज। यहाँ पे दो फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स हैं। ऐसे कोई सिग्नल है उसमें मल्टीपल फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स भी हो सकते हैं। हो सकता है ऐसे दो चार कुछ फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी पॉइंट्स ना होकर के बहुत सारे फ्रीक्वेंसी पॉइंट्स हो। हमने इससे पिछले लेक्चर में लास्ट पॉइंट डिस्कस किया था। क्या हमने समझा था कि टाइम डोमेन में कोई एक सिग्नल होता है, उसका अगर हम ट्रांसफॉर्म कर देते हैं फ्रीक्वेंसी डोमेन में, तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में ट्रांसफॉर्म्ड सिग्नल जो होता है वो कभी कंटिन्यूअस हो सकता है। कंटिन्यूअस होने का मतलब ऐसा नहीं होगा कि एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी F1 पे कंपोनेंट फिर F2 पे कंपोनेंट बीच में खाली। कंटिन्यूअस होने का मतलब ये तो होता है ना कि कंटिन्यूअस रहेगा। अब चलिए याद दिला दीजिए फिर मेरे को एक कंटिन्यूअस कब होता था। पेयर आपको याद है? अगर वो पेयर नहीं याद है तो आप काफी कुछ प्रॉब्लम्स में जो कंसेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं, न्यूमेरिकल्स में तो नहीं, जो कंसेप्चुअल क्वेश्चंस ऐसे होता है ना, मैच करिए इसको इससे मैच करिए, या एक थ्योरेटिकली कुछ सेंटेंस बोल देगा, ऑप्शंस में थ्योरेटिकली कंसेप्ट्स के को यूज में लेना होगा, उन क्वेश्चंस में फंस जाएंगे गेट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो। हालांकि गेट में इस तरह के क्वेश्चंस आउटडेटेड हो गए, तो कब तक मैच करवाता रहेगा चीजों को। गेट में आपको पता होगा क्वेश्चंस में कंसेप्ट्स जरूर रिपीट होते हैं, लेकिन क्वेश्चन नहीं रिपीट होते हैं। तो कंसेप्ट हम सीख लिए, हमने कंसेप्ट सीखा पेयर वाला। अब उस क्वेश्चन को मैच करवाने वाले को घुमा फिरा के कितनी बार पूछ सकता है, दो तीन बार पूछ सकता है।
और गेट को चलते हुए तीसों साल हो गए, तो वो पूछ करके खत्म बात है। तो वो आने वाले क्वेश्चंस, आने वाले सालों में वो क्वेश्चंस आने वाले नहीं हैं। लेकिन आप इंजीनियरिंग सर्विसेज का एग्जाम अगर देते हैं या किसी पीएसयू का एग्जाम देते हैं, आपको पता होगा इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम्स में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, तो उसमें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए, जब ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है तो मुझे याद दिला दीजिए, कंटिन्यूअस का पेयर किसके साथ होता था, पीरियोडिक या एपीरियोडिक? एपीरियोडिक। अगर हमारा टाइम डोमेन में सिग्नल एपीरियोडिक हुआ तो जरूर फ्रीक्वेंसी डोमेन में कंटिन्यूअस रेंज में होगा, मतलब हर फ्रीक्वेंसी पर कुछ ना कुछ कंपोनेंट होगा। वो ऐसा हो सकता है जैसे आप बोलोगे बाकी सब पे, हाँ बाकी सब पे जीरो है, लेकिन कंटिन्यूअस में ना पूरे में भरा हुआ है ना। या ऐसा भी हो सकता है जैसे कि ये आपको याद आ रहा होगा, ये फूरियर ट्रांसफॉर्म जो होता था, ये वाला Fourier transform means constant value. अगर टाइम डोमेन में सिग्नल डेल टी होता था तो उसका फूरियर ट्रांसफॉर्म यही तो होता था वन। अगर ये फाइव डेल टी हुआ तो ये वैल्यू फाइव के साथ आ जाएगा, तो ऐसा भी हो सकता है। तो आपको मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि यहां पर बहुत सारे फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स हैं, यहां पे तो हर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट आ गया, हर एक फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट आ गया। यहां पर कुछ एक पर्टिकुलर रेंज के फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स आए, यहां पर कुछ particular point value of frequency components आए। हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मेशन में अगर ये टाइम डोमेन में सिग्नल है, अगर ये टाइम डोमेन में सिग्नल है तो इसको फ्रीक्वेंसी डोमेन में नहीं ट्रांसफॉर्मेशन होना है, डिफरेंस ध्यान से समझ लीजिएगा, बल्कि एक नए टाइम डोमेन सिग्नल में ट्रांसफॉर्मेशन होगा और वो ट्रांसफॉर्मेशन कैसा होगा, हर एक frequency component of this time domain signal is phase shifted by 90 degree, phase lagged by 90 degree, minus 90 degree का फेज शिफ्ट आ जाएगा। समझ रहे होंगे मेरी बात को। इस वाले फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट को भी 90 डिग्री से फेज लैग मिलेगा, इस वाले कंपोनेंट को भी 90 डिग्री से फेज लैग मिलेगा। और भी कंपोनेंट्स होते हैं कॉस के साथ, साइन के साथ, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के, हर एक फ्रीक्वेंसी को, चाहे फ्रीक्वेंसी कुछ भी होती है, omega one, omega two, omega three, हर एक फ्रीक्वेंसी को 90 डिग्री का फेज शिफ्ट मिलेगा। बात मेरी समझ में आई होगी। माइनस नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। यहां तो आपको ये फ्रीक्वेंसी कुछ कुछ कौन कौन सी है समझ में आ रही है। यहां पर आप बात करें तो बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज है, आप कह नहीं सकते कुछ कि जी, अ, वन, जीरो, डी सी भी जीरो हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी होती है, कि वन हर्ट्ज है, कि point one, point one hertz है, कि फाइव हर्ट्ज है। हर एक फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट को नाइन्टी डिग्री का फेज शिफ्ट मिलेगा। आप इसको दूसरी लैंग्वेज में ऐसे भी बोल सकते हैं कि हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मेशन के साथ original signal is phase shifted by minus ninety degree, या phase lagged by 90 degree, minus ninety से फेज शिफ्ट होना या लैग होना एक ही बात है ना, फेज लैग्ड बाय 90 डिग्री ऐसा कह सकते हो। तो जो वाई टी सिग्नल होगा, ये Y T signal X T signal को फेज लैग होगा कितने से, 90 डिग्री से। अब मैं इसको रिप्रेजेंट करना चाह रहा हूं, मैंने आपको बाय वर्ड्स तो समझा दिया, आप एक बार लिख सकते हैं डेफिनेशन हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म की, मैं वापस से एक बार बाय वर्ड्स बोल रहा हूँ, लिख लीजिएगा साथ में आप अपने नोट्स में। Hilbert transformation is the transformation which convert one time domain signal to another time domain signal, and in this transformation of a time domain signal to another time domain signal, each component of original signal, each frequency component, sorry, each frequency component of original signal is phase lagged by 90 degree. Definition जो क्लियर हुई है। अच्छा, अब मैं इसको मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करना चाहूं, मैं बाय वर्ड्स बताने के बजाय ऐसे लिख लिख करके समझाना चाहूं आपको कैसे लिखूं मैं, तो मुझे लगता है कि वाई एक्स टी को, जो वाई टी है वो एक्स टी को 90 डिग्री फेज शिफ्ट है। अगर मैं अपनी होशियारी लगाता हूं कि मेरी जो नॉलेज है उसको मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूं और ऐसे ले देता हूं एक्स टी माइनस नाइनटी, तो आपको समझ में आ जाएगा, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। लेकिन अगर आपको समझ में आ रहा है और मैं ऐसे बता रहा हूं तो हमारी अधजल गगरी छलकत जाए वाली बात हो गई। मेरे को पूरी नॉलेज नहीं है, थोड़ी सी नॉलेज है, उसको मैंने आपके सामने समझा दिया, बता दिया और आप भी छलक गए, अधजल गगरी छलकत जाए वाला काम हो गया। ये एक्चुअल में अगर कोई ये रिप्रेजेंटेशन करता है तो इसका मतलब होता है टाइम में शिफ्टिंग होना। अब वो चाहे 90 डिग्री लिखा हो या पाई बाई टू लिखा हो, वैल्यू होती है ना कुछ, ठीक है, उतनी वैल्यू से टाइम में शिफ्ट हो गया। ऐसे लिखना गलत बात हो जाएगी। अगर मैं 90 डिग्री का फेज शिफ्ट शो करना चाहता हूं तो ये रिप्रेजेंटेशन बिल्कुल गलत होगा। हम लोग इसको सही मान करके चल रहे हैं, लेकिन कोई पूरी तरह से ज्ञानी आदमी इसको देखेगा तो हमको बेवकूफ समझेगा, या फिर हमारे इस रिप्रेजेंटेशन से वो गलत डायरेक्शन में चला जाएगा, गलत बात हो जाएगी। तो इसको एक्चुअल में कैसे रिप्रेजेंट करना है समझिएगा। हमें अगर 90 डिग्री का फेज शिफ्ट शो करना है तो ध्यान से समझिए। अगर मैं एक सिग्नल बोलता हूं X T equal to cos omega T, time का डोमेन में सिग्नल, इसलिए टी की फॉर्म में कर रहा हूं। ये ओमेगा फ्रीक्वेंसी कुछ फिक्स वैल्यू होगी, ओमेगा वन, ओमेगा टू, ओमेगा थ्री। मैं यहाँ पे इसको ओमेगा नॉट कंसीडर कर रहा हूं अभी। अब ये जो ओमेगा नॉट पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी बनकर के आ रही है, ओमेगा नॉट पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी जो बनकर के आ रही है, ये कुछ फिक्स वैल्यू हो सकती है, ठीक है। अगर इसमें हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मेशन हम अप्लाई कर दें तो उसको रिप्रेजेंट कर देते हैं, एक्स के ऊपर लगा देते हैं टोपी, एक्स कैप, ठीक है। ये यूनिट वेक्टर वाला कैप नहीं है, ये ट्रांसफॉर्म्ड सिग्नल है, हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म्ड सिग्नल। हम ऐसे कहेंगे कि इस वाले सिग्नल को हमें कर देना है 90 डिग्री का फेज शिफ्ट। ऐसे लिखेंगे ना, ऐसे तो नहीं लिख दे रहे हम cos of omega T minus ninety, ये होना अलग बात है और ये दोनों में बहुत फर्क है। ये हुआ कि हमने ओवरऑल जो फेज या जिसको हम बोलते हैं एंगल, वो ओमेगा टी था पहले, ओमेगा की कुछ भी वैल्यू हो सकती है, इसलिए मैं इसको ओमेगा नॉट बोल दे रहा हूँ कि आपको कंफ्यूजन ना हो, ये एक्स ओमेगा वाला ओमेगा तो नहीं है, ओमेगा की कुछ फिक्स्ड वैल्यू होगी, ठीक है। इसको हमने जो ओरिजिनल फेज था उसमें माइनस नाइनटी का फेज शिफ्ट कर दिया, और यहां पर हम बात करें तो हमने फेज में माइनस नाइनटी का नहीं बल्कि टाइम में नाइनटी का फेज शिफ्ट, नाइनटी माइनस किया है। ओवरऑल बात करें तो omega naught T minus omega naught into ninety हो जाएगा। ओमेगा नॉट की कुछ वैल्यू तो कुछ, मैंने क्या बोला, हर फ्रीक्वेंसी पे सेम होना चाहिए। अगर ओमेगा नॉट की वैल्यू वन हुई तब तो आप बोलोगे कि हाँ 90 का फेज शिफ्ट है, लेकिन टू हो गई तो 90 इंटू टू वन एट्टी हो जाएगी, गलत हो जाएगा बात। इसलिए टी की जगह टी माइनस नाइनटी नहीं पुट करना, इसलिए टी की जगह टी माइनस नाइनटी नहीं करना है, बल्कि अगर मैं एक्स कैप टी कहूं एक तरीके से तो मुझे ये कहना, और ये कहना है तो ओमेगा टी की जगह ओमेगा टी माइनस नाइनटी करना है। समझ में आया होगा बात? एक्स कैप टी जो बन रहा है उसमें x omega T minus ninety ऐसा करके बोलना है। तो आप इस वाई टी को, जो कि हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म है एक्स टी का, आप एक्स कैप टी भी बोल सकते हैं, और ये एक्स कैप टी क्या होगा, x of omega T minus ninety degree. ये तो मैंने आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया कि हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब क्या होता है, रिप्रेजेंट कैसे करना होता है। आपसे अगर कोई ये बोल दे तो आप बोलोगे एक्स टी का हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म है, और आपके इसके बजाय एक्स कैप डी बोल दे तो अभी आप समझ के चलोगे चलोगे हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म है, स्टैंडर्ड रिप्रेजेंटेशन है, हर कोई यूज में लेता है दुनिया में, इसलिए आप भी उसके साथ सिंक्रोनाइज्ड रहोगे। तो आप एक्स कैप टी कहीं पर बोलते हो या मैं आगे से कहीं पर किसी सिग्नल की जगह उसके ऊपर कैप लगा के बोलता हूं तो इसका मतलब मैं हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म की बात कर रहा हूं, समझ जाएंगे हम। अब ये तो मैंने आपके सामने हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म इंट्रोड्यूस किया, अब हम कुछ सिग्नल्स का हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो समझेंगे भी, उससे रिलेटेड एक आध बार क्वेश्चंस भी बन करके आए हुए हैं, तो अभी क्वेश्चन उससे रिलेटेड चांस तो नहीं है बन करके आए, क्योंकि हम क्वेश्चंस जो प्रीवियस है उनको देखते देखते समझ जाएंगे कि नया कुछ बनने वाला है भी नहीं, ठीक है। फिर हम हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म, ये जो हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म है, कोई ट्रांसफॉर्मर जो है, ये एक सिस्टम है ना जो ट्रांसफॉर्मेशन परफॉर्म कर रहा है, तो इस सिस्टम का कुछ ट्रांसफर फंक्शन भी होना चाहिए। भाई सिग्नल्स एंड सिस्टम्स या कम्युनिकेशन सिस्टम में हम आप ट्रांसफर फंक्शन की बात नहीं करते, लेकिन कंट्रोल सिस्टम में तो बात करते हो ट्रांसफर फंक्शन की। हाँ, आप कंट्रोल सिस्टम में इस सिस्टम को आपने डिस्कस नहीं किया है, हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, इसके ट्रांसफर फंक्शन को हम यहाँ डिस्कस कर लेंगे। क्वेश्चंस बन करके नहीं आए हैं अभी तक, लेकिन आ सकते हैं, आ सकता है इन फ्यूचर कभी भी। आप कभी भी अटेम्प्ट करते हो ट्वेंटी में, सॉरी ट्वेंटी वन में, ट्वेंटी टू में, ट्वेंटी थ्री में, मुझे नहीं पता, ठीक है, जब भी अटेम्प्ट कर रहे हो तो क्वेश्चन बन करके आ सकता है, इसलिए ट्रांसफार्मर जो हिल्बर्ट ट्रांसफार्मर है इसका ट्रांसफर फंक्शन भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अभी हम इसी के कुछ एग्जाम्पल्स और इसका ट्रांसफर फंक्शन डिस्कस करते हैं।
चलिए, तो प्रॉब्लम हमारे सामने है, find Hilbert transform of the following signals. हम यहाँ पे कुछ सिग्नल्स के Hilbert Transform सीखने वाले हैं। Hilbert Transform किसी भी सिग्नल का क्या होता है ये हम समझ चुके हैं, तो फाइंड कैसे करना है वो भी डिस्कस कर सकते हैं हम। तो यहीं से इस तरह की प्रॉब्लम्स कोई भी आ जाए उसको कैसे हमें हैंडल करना है वो समझते हैं। देखिएगा, फर्स्ट हम डिस्कस कर रहे हैं, सबसे पहले हमारा जो ओरिजिनल सिग्नल है वो है ए कॉस ओमेगा टी। हमें इस सिग्नल का Hilbert Transform करके जो सिग्नल फाइंड करना है एक्स कैप टी, वो क्या होगा, ये कोई भी सिग्नल हो, इसका एम्पलीट्यूड कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, ये कॉस हो या साइन हो कोई फर्क नहीं पड़ता, ये कितने फेज पर हो कितनी फ्रीक्वेंसी के साथ हो कोई फर्क नहीं पड़ता, बट जितना पहले फेज है उसमें 90 डिग्री का माइनस फेज शिफ्ट कर देना है, ऐसा होना चाहिए। अब अब हमारी जो जनरल ट्रिग्नोमेट्रिक मैथमेटिक्स का बेस बोलता है वो ये बोलता है कॉस ओमेगा टी माइनस नाइन्टी हो या नाइन्टी माइनस ओमेगा टी हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इतना काम हम चाहें तो कर सकते हैं। मतलब एक्स टी सिग्नल अगर ये है, एक्स कैप टी को ये बोले या ये बोले कोई फर्क नहीं पड़ता। और कॉस 90 माइनस थीटा जो होता है, कॉस 90 माइनस थीटा हो जाता है sine theta, 90 minus theta sine theta हो जाता है, तो ए साइन ओमेगा टी, ये Hilbert Transform हो जाएगा ए कॉस ओमेगा टी का। अब आप समझिएगा, आपको ओरिजिनल क्वेश्चन में ए की बजाय 2 बोल दे, 5 बोल दे, 1 बोल दे, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। समझ में आ गया कि कॉस ऑफ कितनी भी फ्रीक्वेंसी के साथ हो, ये कॉस टू पाई टी हो, ये कॉस टेन टी हो, ये cos two pi into ten raised to power three T हो, सेम रहेगी, बस कॉस के जगह साइन हो जाएगा। तो अब आगे आने वाले हर एक क्वेश्चन में कॉस वाली टर्म का Hilbert Transform क्या होगा ये हम कर सकते हैं ऐसे। ठीक है, याद रखना चाहें तो याद रख लीजिए ऐसे, नहीं तो कोई बात नहीं, अगर याद नहीं रखते तो कैलकुलेट कर लेंगे ऐसे। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, सेकंड हमारे पास जो सिग्नल है एक्स टी है बी साइन ओमेगा टी। अगर हम Hilbert Transform करेंगे x cap t, then it will be B sine omega t. वही बात समझ में आई, एम्पलीट्यूड पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, साइन है कॉस है हमें ध्यान ही नहीं देना, हमें तो ओमेगा टी जो भी फ्रीक्वेंसी के साथ जो फेज बन रहा था, किसी भी फ्रीक्वेंसी के साथ बन रहा हो, उस फेज को 90 डिग्री के फेज शिफ्ट कर देना है। और साइन में ओमेगा टी माइनस नाइन्टी की जगह कोई 90 माइनस ओमेगा टी करता है तो बिल्कुल फर्क पड़ता है। आपको साइन में ऐसा करना है 90 माइनस ओमेगा टी, तो आपको नेगेटिव कॉमन आउट लेना होगा। कॉस में तो नेगेटिव कॉस माइनस थीटा या कॉस थीटा सेम होता है, लेकिन साइन में sine minus theta minus of sine theta होता है।
ये 90 माइनस समथिंग फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस हो साइन हो सब पॉजिटिव होता है, 90 होता है, पाई बाई टू का ऑड मल्टीपल होता है, तो साइन की जगह कॉस, कॉस की जगह साइन हो जाता है। यही चीज हमने यहाँ यूज में ली थी। और अब ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ फालतू, आपको तो पता ही है, बचपन से पढ़ी है आपने, यूज लिया पता नहीं जिंदगी में कितनी बार, ये से हो जाएगा। अगर आप ध्यान से देखें, और sorry 90 minus theta is theta, अगर आप ध्यान से देखें तो ऐसा समझ सकते हैं, कॉस का हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म करते हैं तो साइन नजर आता है, साइन का हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म करते हैं तो कॉस नजर आता है। आना भी चाहिए क्योंकि साइन और कॉस के बीच में 90 डिग्री का ही फेज डिफरेंस तो होता है। तो आप जब हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म करते हैं इनके 90 डिग्री का फेज डिफरेंस दे रहे हैं तो कॉस या साइन, साइन की जगह कॉस बनना ही बनना है। लेकिन कॉस और साइन में से कौन 90 लीड करता है कौन 90 लैग करता है, इस पर तो डिपेंड करेगा ना। हम 90 से लैग करवा रहे हैं, 90 का डिफरेंस तो दे रहा है, इसका फर्क पड़ेगा, इसलिए ये तो पॉजिटिव ही दिख रहा है, ये नेगेटिव बन करके आ गया। आगे से अगर हम समझें तो कॉस की जगह साइन, साइन की जगह कॉस करना होगा, एम्पलीट्यूड कुछ भी हो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। साइन की जगह जो कॉस होगा वो नेगेटिव होगा, कॉस की जगह जो साइन होगा वो पॉजिटिव ही रहेगा। चलिए अगर ये सिग्नल, अच्छा यहां से कुछ कुछ लोग ये ऑब्जर्व जरूर कर रहे होंगे, अगर ऑब्जर्व नहीं कर रहे हैं तो मैं चलिए कुछ सेकंड्स का टाइम देता हूं, मैं कहता हूं इसको ऑब्जर्व करो, एनालाइज करो इसको। तो कुछ ऑब्जर्वेशन में आया होगा कि कॉस की जगह साइन हो रहा है, साइन की जगह माइनस कॉस हो रहा है। ये तो मैथमेटिक्स में भी कहीं पर करते हुए नजर आते हो आप। कैसे? कॉस की जगह साइन, साइन की जगह माइनस कॉस, कॉस का डिफरेंशिएशन माइनस साइन होता है बट ये प्लस आ रहा है, साइन का डिफरेंशिएशन कॉस होता है बट ये माइनस आ रहा है, डिफरेंशिएशन तो नहीं है। कॉस का इंटीग्रेशन साइन होता है, पॉजिटिव ही होता है ना, साइन का इंटीग्रेशन कॉस होता है, नेगेटिव ही होता है ना, तो इंटीग्रेशन होते हुए भी नजर आ रहा है। तो आप कह सकते हो ये इंटीग्रेशन करना ही हुआ है एक तरीके से। बट इंटीग्रेशन में और क्या चीज फर्क होती है, अगर आप इसको इंटीग्रेशन कर रहे होंगे टाइम के साथ तो साथ में ओमेगा डिवाइड में भी आना चाहिए ना, वो नहीं आ रहा है। तो हम खुश हो गए कि Hilbert transform is the integration बोलते हैं ऐसा झटके के साथ, तो फिर यहां पर गलत बात हो जाएगी। कुछ कुछ इंटीग्रेशन जैसा है लेकिन इंटीग्रेशन है नहीं एक्चुअल में। इंटीग्रेशन होता तो ओमेगा डिवाइड आता ना, और अगर ओमेगा डिवाइड आ जाता तो आप कहते हैं ये ओमेगा पर डिपेंड कर जाता कि ओमेगा की वैल्यू 5 है तो डिवाइड में 5 आ रहा है, ओमेगा की वैल्यू 10 है तो डिवाइड में 10 आ रहा है, ओमेगा की वैल्यू 1 है तो डिवाइड में कुछ भी नहीं आ रहा है। हमने तो कहा कि हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मेशन ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन है जो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड ही नहीं करता, हर फ्रीक्वेंसी के लिए सेम ही बिहेवियर फॉलो करता है। इसलिए आप कह सकते हो कि ये इंटीग्रेशन जैसा है लेकिन है नहीं। बात क्लियर हुई होगी। तो अब अगर हमने ये ऑब्जर्व कर ही लिया है तो थर्ड प्रॉब्लम को अब हम झटके के साथ खत्म कर सकते हैं। अगर हमारा सिग्नल है ए कॉस, कॉस सिग्नल की कुछ फ्रीक्वेंसी हो सकती है और साइन वाले की कुछ अलग फ्रीक्वेंसी हो सकती है, सेम भी हो सकती है। ये हमारा सिग्नल है एक्स टी। अगर आप इसका हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म करके एक्स कैप टी कर रहे हैं तो अब हम समझ चुके हैं कॉस की जगह तो साइन हो जाना है, फ्रीक्वेंसी वही रहनी है, एम्पलीट्यूड वही रहना है, साइन की जगह कॉस हो जाना है, एम्पलीट्यूड वही रहना है, फ्रीक्वेंसी वही रहनी है, लेकिन नेगेटिव वैल्यू के साथ। ये इसका Hilbert Transform हो जाएगा। तो एग्जाम में एक बार क्वेश्चन ऐसा ही आया हुआ है, मेरे को एक्चुअल वैल्यू ए बी की क्या गिवन थी वो ध्यान नहीं है, ओमेगा वन ओमेगा टू शायद ओमेगा वन ओमेगा टू ही थे या कुछ वैल्यूज थी वो ध्यान नहीं है, लेकिन अब आगे कैसा भी आ जाए प्रॉब्लम आप कर सकते हैं, ठीक है। GATE में तो एक बार क्वेश्चन आया और आपसे मैं और बना के क्या देगा खैर क्वेश्चन, ठीक है, लेकिन इंजीनियरिंग सर्विसेज में या अदर पीएसयूज में रिपीटेडली ये क्वेश्चंस कब आते रहते हैं जनरली Hilbert Transform से रिलेटेड, और कुछ नहीं है। अब ये हमने आगे से कोई भी सिग्नल हुआ, आपको क्या करना है, उस सिग्नल के ओमेगा टी के साथ जो भाई टाइम डोमेन में होना चाहिए सिग्नल, इसलिए टी तो नजर आएगा। अब उस टाइम डोमेन सिग्नल कुछ फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट भी होगी वो आप कह सकते हो, तो आप ऐसे कर देंगे। और साइन कॉस नहीं है, किसी और तरीके का सिग्नल है, सुनिएगा, अगर साइन कॉस नहीं है किसी और तरीके का सिग्नल है तो कैसे करोगे? मैं कहता हूं कि एक सिग्नल है X T, this is the signal X T, minus five से लेकर के प्लस फाइव तक, इसका एम्पलीट्यूड है टू, टाइम डोमेन में ये सिग्नल है, एक्स टी ये सिग्नल है। आप इस एक्स टी सिग्नल को आप साइन कॉस तो कह नहीं सकते। आप बोलोगे एक टेक्निक होती थी, एक थ्योरम होती थी जो हर सिग्नल को साइन कॉस में कन्वर्ट कर देती है, फूरियर सीरीज थ्योरम, लेकिन उसके लिए कंडीशन होती है कि वो सिग्नल जिसको आप कन्वर्ट करने का सोच रहे हो, एक्स सीरीज एक्सपांशन, साइन और कॉस बहुत सारे की फॉर्म में एक्सपांशन करने का सोच रहे हो, वो सिग्नल होना चाहिए पीरियोडिक। क्या ये पीरियोडिक है? नहीं है, तो वो तो कर नहीं सकते हम। हालांकि इसका फ्रीक्वेंसी डोमेन में कुछ ना कुछ स्पेक्ट्रम जरूर होगा, हर टाइम डोमेन सिग्नल का फ्रीक्वेंसी डोमेन रिप्रेजेंटेशन जरूर होता है, जरूर, और होता भी है, याद आ रहा है ना, रेक्टेंगल सिग्नल है ना, रेक्टेंगल सिग्नल का क्या होता है, सिंक होता है, तो जरूर है इसका भी। लेकिन हमारे पास वो फ्रीक्वेंसी डोमेन में छेड़छाड़ नहीं करनी हमें। अगर हम Hilbert Transform कर रहे होते हैं तो एक्स टी टाइम डोमेन में ही एक्स कैप टी करते हैं, तो ऐसा नहीं सोचना है कि हम इसका फ्रीक्वेंसी डोमेन लिख करके उसको छेड़छाड़ करें। हालांकि हम दूसरे तरीके से पकड़ सकते हैं अगर हमारा माइंड काम करा तो, ठीक है। अभी हमें अगर इसका एक्स टी लिखना है तो हम बोलेंगे twice of rectangle T by, और ड्यूरेशन कितना है टेन। लेकिन एक्स कैप टी लिखना है तो अब ये क्वेश्चन है, हम अभी तक समझ रहे थे कि हर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट को माइनस नाइनटी कर देना है, टी की जगह टी माइनस नाइनटी नहीं करना। अगर यहाँ पे टी की जगह टी माइनस नाइनटी कर दिया तो गड़बड़ बात है। अगर मैं यहाँ पे टी बाई टेन की जगह T by ten minus ninety करूं तो भी गड़बड़ बात है, क्योंकि ये किसी फ्रीक्वेंसी किसी फेज को नहीं शो कर रहा कि ये फेज अभी रहा, हमने फेज में से माइनस नाइनटी कर दिया। भाई आपने कभी साइन या कॉस में ही तो लिखा हुआ देखा है ना फेज, इसी को तो बोलते हो ना फेज एंगल। बाकी और किसी सिग्नल में थोड़ी फेज एंगल लिखा हुआ नजर आता है कि आप फेज जो ओरिजिनल है उस ओरिजिनल में से माइनस नाइनटी कर दें तो गड़बड़ हो जाएगी। इसीलिए इस प्रॉब्लम से ओवरकम होने के लिए, और ये प्रॉब्लम एक एडवांस्ड लेवल की प्रॉब्लम है जो अभी तक क्वेश्चन अराइज नहीं किया गया है, लेकिन इन फ्यूचर अराइज हो सकता है। तो ऐसी प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए, ओवरकम होने के लिए ही हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि हमारा जो Hilbert Transformer होता है उस हिल्बर्ट ट्रांसफार्मर का ट्रांसफर फंक्शन क्या होता है। अगर ट्रांसफर फंक्शन हमारे सामने क्लियर हो गया तो कंट्रोल सिस्टम में ये खेल पूरा खेला है हमने कि कोई सिग्नल टाइम डोमेन में कुछ पता हो, ट्रांसफर फंक्शन उसका पता हो, तो आउटपुट सिग्नल सी टी क्या आएगा। आप उसको यहाँ पे आर टी और वहां सी टी ऐसा करके बोल देते हैं, क्या है ना, टाइम रेस्पॉन्स एनालिसिस पूरा ये चीज पड़ा, बट उसके लिए ट्रांसफर फंक्शन तो हो। तो हम इस तरह की प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए कि अगर आ भी जाए हमारे सामने तो हिल्बर्ट ट्रांसफार्मर का ट्रांसफर फंक्शन डिस्कस कर लेते हैं, समझ लेते हैं क्या होता है और फिर याद रख लेंगे, तो फिर हम सारा सब कुछ काम कर देंगे। तो हम हिल्बर्ट ट्रांसफार्मर का ट्रांसफर फंक्शन डिस्कस करते हैं। चलिए हम जनरली ट्रांसफर फंक्शन की बात करते हैं। एक सिस्टम कंसीडर कर रहे हैं, ट्रांसफर फंक्शन इसका let suppose S T plus one है। भाई ट्रांसफर फंक्शन कैसे फाइंड करना है उसके लिए थोड़ा सा ये आप फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स एनालिसिस जो कंट्रोल सिस्टम में पढ़ते हैं उसको एक बार रिमाइंड करवा रहा हूँ इसमें जल्दी से। आप बोलते हैं कि इसको तो हम ओमेगा की फॉर्म में भी तो बोल सकते हैं। क्यों बोल रहा हूँ मैं ओमेगा के फॉर्म में? क्योंकि हम फ्रीक्वेंसी डिफरेंट डिफरेंट पर क्या चीज़ क्या इफेक्ट पड़ेगा वो डिस्कस कर रहे होते हैं। और कम्युनिकेशन सिस्टम में तो हम एस की लाप्लास ट्रांसफॉर्म की बात ही नहीं करते, हम तो फुरियर ट्रांसफॉर्म की बात करते हैं, तो क्यों ना फुरियर की फॉर्म में ही समझा जाए इसको। तो आप इसको J omega T plus one ऐसा बोल देते हैं। अब आपको याद दिलाता हूं, हम इस टी ऑफ जे ओमेगा जो कि जनरली बात करें तो कोई कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी होगी, इसका मैग्नीट्यूड और इस टी ऑफ जे ओमेगा का फेज जरूर बोल सकते हैं, थीटा या फाई आप जिसको बोलते हैं, ठीक है। और ये बनेगा यहाँ पर इसका omega T square plus one और फेज बनेगा यहाँ पर tan inverse imaginary part by real part tan inverse omega T. अब क्या आप कह सकते हैं कि जो मैग्नीट्यूड है वो ओमेगा का फंक्शन है, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी पर अलग-अलग है, और जो फेज है एंगल जो है वो भी ओमेगा का फंक्शन है, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी पर अलग-अलग है। हम जो सिस्टम है उस सिस्टम में अगर इनपुट ये अप्लाई कर रहे होते हैं तो जो मैग्नीट्यूड पार्ट होता है वो एम्पलीट्यूड उतने फैक्टर से मल्टीप्लाई हो जाता है। गेन भी बोलते हैं इसीलिए आप इसको कि ये कितने फैक्टर से गेन प्रोवाइड करेगा और ये कितना फेज शिफ्ट प्रोवाइड करेगा, बोलते हैं, बिल्कुल बोलते हैं ना ऐसा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर यहीं पे जो आर टी सिग्नल होता हमारा इनपुट सिग्नल वो होता फाइव कॉस टू टी, तो आपको समझ में आता फ्रीक्वेंसी टू है, आप फ्रीक्वेंसी टू पर ये एस टी की जितनी भी वैल्यू बन रही होती, टी की जितनी वैल्यू बन रही होती, उस टू पर आप इसको बोलते हैं four T square plus one. चलिए मैं यहाँ पे एस टी की जगह एस प्लस वन मान लेता हूँ, टी की वैल्यू वन कंसीडर कर लेता हूँ, ठीक है। तो आप रूट ऑफ फाइव ऐसा बोलते हैं मैग्नीट्यूड, और आप फेज बिल्कुल बोलते हैं ऐसा बोलते हैं ना tan inverse टू, ओमेगा की वैल्यू टू है। अब इसका कुछ पर्टिकुलर वैल्यू होगा, ये कुछ वैल्यू है। आप आउटपुट सीटी को ऐसा बोलते हैं कि जो मैग्नीट्यूड फैक्टर है, गेन फैक्टर, उतने से तो एम्पलीफाई हो जाता है सिग्नल इनपुट, ये रहा, तो ये फाइव इंटू रूट फाइव इतना हो जाएगा। एम्पलीट्यूड जो इसका फाइव था वो रूट फाइव फैक्टर से मल्टीप्लाई हो जाएगा और फेज इतना चेंज होकर के मिल जाता है। ये पॉजिटिव वैल्यू आएगी, अभी आप समझ सकते हैं, ये पॉजिटिव जितना भी मिल रहा है प्लस होकर के टेन इनवर्स टू। अब मैंने ये क्यों याद दिलाया आपको देखना, मैं जो हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मर बनाना चाहता हूं जिसका ट्रांसफर फंक्शन क्या है मुझे पता नहीं है, मैं सोचना चाहता हूं, मैं डिस्कस करना चाहता हूं उसके बारे में, एनालाइज करना चाहता हूं, तो मैं वो ऐसा ट्रांसफर फंक्शन, ऐसा सिस्टम चाहूंगा, अभी अभी सीख के चुके हैं हम एग्जांपल्स में भी कुछ, कि वो सिस्टम चाहे कितनी भी फ्रीक्वेंसी का सिग्नल आए, मल्टीप्लिकेंट फैक्टर मींस गेन वन का प्रोवाइड हो, जैसा मैं एम्पलीट्यूड पहले था वैसा एम्पलीट्यूड बाद में रहे। अगर आप signal A cos omega T का हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म करते हैं तो एम्पलीट्यूड पे कोई फर्क नहीं आता, एम्पलीट्यूड सेम रहता है, बट फेज पर जरूर फर्क आता है, फेज माइनस नाइनटी आता है। तो मैं ऐसा सिस्टम चाहता हूं जिसका गेन फैक्टर वन रहे हमेशा फॉर ऑल फ्रीक्वेंसी, और जो फेज शिफ्ट हो वो हमेशा माइनस नाइनटी रहे, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड ना करे जैसे कि इसमें डिपेंड कर रहा है। तो मुझे ऐसा ट्रांसफर फंक्शन सोचना होगा, ये नहीं है उसका ट्रांसफर फंक्शन कुछ और होगा हिल्बर्ट ट्रांसफार्मर का ट्रांसफर फंक्शन, वो ऐसा ट्रांसफर फंक्शन होना चाहिए कि उसका मैग्नीट्यूड फैक्टर वन बन करके आए, उसका फेज फैक्टर 90 डिग्री माइनस 90 डिग्री बन करके आए और ऑल फ्रीक्वेंसीज पर ही ऐसा बन करके आए। आप पॉज लीजिएगा, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सोचिएगा कि ऐसा ट्रांसफर फंक्शन अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज के साथ, भाई फ्रीक्वेंसीज का फंक्शन होता है ट्रांसफर फंक्शन, कैसा हो कि मैग्नीट्यूड हमेशा वन रहे और फेज हमेशा माइनस नाइनटी डिग्री, ऐसा सोचिएगा। एक मिनट चाहे से पॉज लेकर के इस वीडियो में, बिल्कुल मैं, मैं कसम दिला रहा हूं, पॉज लेकर के जरूर सोचना है आपको एक बार, ठीक है, कसम है, पॉज लेकर के पहले सोचिए, ठीक है, फिर उसके बाद मैं आगे डिस्कस कर रहा हूं, उसमें देखिएगा आप। चलिए, आपने सोचा होगा, अब आपकी सोच से जो रिजल्ट जहां तक आप कंक्लूजन तक पहुंच रहे हो वो कितना मैच होता है यहां से देखिएगा। मान लो ये हिल्बर्ट ट्रांसफार्मर है, एक्स टी अप्लाई कर रहे हैं, हिल्बर्ट ट्रांसफार्मर के एक्स कैप टी आ रहा है, एक्स टी वाले की फ्रीक्वेंसी के हिसाब से मैंने इसको एक्स ओमेगा टी बोल दिया, ये दिखाने के लिए आपको कि इसकी फ्रीक्वेंसी कुछ ओमेगा है। ये ओमेगा की जगह ओमेगा वन भी बोल सकता, omega two, omega three, different different frequency मान सकता हूँ। अभी मैंने ओमेगा बोल दिया, इस ओमेगा फ्रीक्वेंसी की वैल्यू। अच्छा, हम जब फ्रीक्वेंसी एक्सिस पर चलते हैं तो पॉजिटिव के साथ साथ नेगेटिव फ्रीक्वेंसीज की भी बात करते हैं ना, जैसे टाइम, जब भी किसी सिग्नल का आप किसी इंडिपेंडेंट वेरिएबल की बात करते हो तो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी की बात कर रहे हो, तो फ्रीक्वेंसी में भी तो हम माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी की बात करते ही करते हैं। हम जब भी फूरियर ट्रांसफॉर्म स्पेक्ट्रम शो कर रहे होते हैं तो पॉजिटिव के साथ साथ नेगेटिव पे भी बात करते हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि फ्रीक्वेंसी चाहे पॉजिटिव हो मतलब ये, या नेगेटिव हो मतलब ये। हमारा ट्रांसफर फंक्शन जो बनकर के आए इस हिल्बर्ट ट्रांसफार्मर का, वो ऐसा बनकर के आए कि उसका मैग्नीट्यूड ऑलवेज वन रहे, उसका फेज ऑलवेज माइनस नाइन्टी डिग्री रहे। एक्स कैप टी ऐसा चाहिए हमें कि उसमें एम्पलीट्यूड वन के फैक्टर्स चेंज हो क्या है, फेज माइनस नाइन्टी डिग्री के साथ है। तो अब मेरे को सो-, थोड़ा सा ये सोचना है, अगर आप ये सोच पा रहे हैं तो थोड़ा सा आप ध्यान से समझिएगा कि ऐसा कैसा कोई फंक्शन होता है, कॉम्प्लेक्स वैल्यू होती है कि उसकी फेज वैल्यू माइनस नाइन्टी बने। तो आपके माइंड में ऐसा आता होगा कि अगर रियल पार्ट जीरो हो और इमेजिनरी पार्ट कुछ हो तो आप इसका फेज जब फाइंड करते हैं टेन इनवर्स इमेजिनरी पार्ट कुछ है, मान लो वाई है, बाय रियल पार्ट कुछ है, मान लो जीरो है, तो आप बोलते हो ना टेन इनवर्स इनफाइनाइट, और tan inverse infinite is 90 degree, तो 90 तो आ गया, हमें चाहिए माइनस नाइन्टी डिग्री। तो आपको एक तरह से ये समझ में आया कि जे चाहिए एक तो हमें, लेकिन हमें माइनस नाइन्टी चाहिए, जे से प्लस नाइन्टी तो आ रहा है, माइनस नाइन्टी होना चाहिए। तो जे की जगह अगर मैं वन बाई जे कर दूं, बहुत अच्छे से समझ आया हमने कि ऊपर वाले पार्ट के फेज में से फाइव वन में से नीचे वाले पार्ट का फेज फाइव टू माइनस कर देना होता है। ऊपर वाले part real pure real value का फेज जीरो डिग्री माइनस नीचे वाले पार्ट प्योर इमेजिनरी का फेज 90। याद दिला दिया मैंने आपको, आप पहले से भली भांति परिचित हैं वैसे तो इस चीज के साथ, तो माइनस नाइन्टी आ जाएगा। तो मेरे को ऐसा चाहिए कि जे के साथ हो अगर कोई, और वो वन अपॉन जे के साथ हो, तो मैं फेज तो बन रहा है माइनस नाइन्टी। अब मेरी दूसरी शर्त पूरी हो रही है क्या, कि मुझे मैग्नीट्यूड चाहिए वन। अगर मैग्नीट्यूड की बात करते हैं तो मैग्नीट्यूड मेरे को होना चाहिए क्या, ऊपर वाले पार्ट का मैग्नीट्यूड वन डिवाइड बाय नीचे वाले पार्ट का मैग्नीट्यूड वन, मैग्नीट्यूड वन बन करके आ रहा है, बिल्कुल सही बात है। तो मैं ऐसा कर देता हूं वन अपॉन जे कर देता हूं। वन अपॉन जे को आप दूसरी फॉर्म में माइनस जे भी बोल सकते हैं क्या, बिल्कुल बोल सकते हैं। कंक्लूजन ये निकल के आ रहा है कि हमारा जो हिल्बर्ट ट्रांसफार्मर है उसका ट्रांसफर फंक्शन जो होना चाहिए वो अगर ऐसी कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स ही होता है ना ट्रांसफर फंक्शन, तभी तो हम फेज की और मैग्नीट्यूड की बात करते हैं। अगर ऐसा कॉम्प्लेक्स वैल्यू के साथ हो तो मैग्नीट्यूड हमेशा वन नजर आ रहा है और फेज हमेशा माइनस नाइन्टी डिग्री नजर आ रही है। तो मैं इसको नेगेटिव है ना, इसलिए इस एक्सिस पर नेगेटिव इधर पॉजिटिव इधर, और इमेजिनरी वैल्यू है प्योर, इसलिए इस एक्सिस पर इमेजिनरी वैल्यूज ले लेता हूं। अगर कॉम्प्लेक्स होता, कुछ रियल पार्ट होता, इमेजिनरी पार्ट होता, तो हम फ्रीक्वेंसी का रियल पार्ट एक एक्सिस पे शो कर पाते, मैं इमेजिनरी पार्ट नहीं शो कर पाते। अगर इस पे इमेजिनरी शो कर रहे होते तो रियल पार्ट नहीं शो कर पाते। या तो प्योर रियल वैल्यूज हो तो हम शो कर सकते हैं पूरे फंक्शन को, या प्योर इमेजिनरी वैल्यू हो तो उन प्योर इमेजिनरी को इस एक्सिस पर इमेजिनरी कंसीडर करते हुए रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कॉम्प्लेक्स हुई तो फिर हमें मैग्नीट्यूड अलग फेज अलग शो करना पड़ता, लेकिन अभी यहाँ पर प्योर इमेजिनरी फील हो रहा है हमें, तो हम यहाँ शो कर सकते हैं। तो मैंने ये शो कर दिया ऐसा कुछ माइनस जे।
अब आप बोलोगे कि केवल पॉजिटिव फ्रीक्वेंसीज पर थोड़ी चाहिए, हमें नेगेटिव फ्रीक्वेंसीज पर भी तो चाहिए। नेगेटिव फ्रीक्वेंसीज पर भी माइनस जे शो करना चाहिए या कुछ और शो करना चाहिए, ये सोचना है। ध्यान से देखिएगा आप, आपको अगर कोई भी ऐसे यहाँ पर अगर हम बात करें तो ट्रांसफर फंक्शन में हमेशा ऐसा होगा कि जो ओमेगा के साथ वाला पार्ट होगा वही तो इमेजिनरी वैल्यू के साथ होगा, है ना। तो अगर मैं जनरली बात कर रहा हूं कि ए प्लस जे बी मेरी ये वैल्यू है, मुझे ये समझ में आ गया कि मुझे मैग्नीट्यूड वन करना है। मैग्नीट्यूड वन करने के तो रास्ते मेरे पास बहुत सारे थे, मैं one upon root two plus j one upon root two कर देता, लेकिन फिर उसके इसमें रियल पार्ट कुछ आ जाता तो फेज 90 नहीं बन पाता। इसलिए मैंने चूज किया कि मुझे रियल पार्ट तो जीरो करना है। मैंने चूज किया कि मुझे imaginary part 90, oh sorry imaginary part कुछ भी हो। अच्छा यहां पर देखिएगा, इमेजिनरी पार्ट कुछ भी हो, फेज तो 90 रहता ना, क्योंकि इमेजिनरी बाय रियल आ रहा है। तो मैं इसके साथ कुछ भी चूज कर सकता हूं और इसके साथ जो कुछ चूज कर सकता हूं वो एक्चुअल में रहने वाला क्या है हम समझ चुके हैं, ट्रांसफर फंक्शन है तो ओमेगा रहने वाला है। हालांकि वो ओमेगा पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, हर वैल्यू पर मैग्नीट्यूड वन ही चाहिए। अगर ये ओमेगा कुछ अलग अलग हुआ तो मैग्नीट्यूड ओमेगा ऐसे करके आ रहा होगा। लेकिन मैं आपको ये चीज इसलिए बताना चाह रहा हूं कि हमारा जो पार्ट बनने वाला है वो ऐसा कुछ बनने वाला है। रियल पार्ट मैं मान के चल रहा हूं, मान लो एक्स प्लस इमेजिनरी पार्ट मैं मान के चल रहा हूं ओमेगा के साथ होकर के आने वाला है। अगर मैं इसके मैग्नीट्यूड और फेज में फेज की बात करूं तो मैं अब कहूंगा tan inverse imaginary part is omega by real part is x. हालांकि एक्स हमें जीरो चूज करना है। मैं ऐसा ही बोलूंगा या मैं ध्यान से सोचूंगा कि मेरे पास फ्रीक्वेंसी नेगेटिव भी हो सकती है और पॉजिटिव भी हो सकती है। तो मैं अगर फेज को ऐसा बोलने लग गया तो गलत बात हो जाएगी, क्योंकि पॉजिटिव होने पर यह फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ रहा है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में आया तो tan inverse imaginary part by real part बोल सकते हैं आप। लेकिन अगर ये नेगेटिव हो गया, इमेजिनरी एक्सिस में नेगेटिव हो गया, रियल पार्ट तो खैर जीरो है तो आप इसको यहां मान सकते हो, तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में आने वाला है। और फोर्थ क्वाड्रेंट में आने वाला है तो आप जीरो माइनस करके मींस नेगेटिव बोलेंगे, नेगेटिव बोलेंगे। इसलिए आप ध्यान समझना, अगर ओमेगा पॉजिटिव है तो मैं बोलूंगा कि फेज बनेगा tan इनवर्स। अब मैं ये तो यहां तक की बात कर रहा था, मैं ओमेगा से रिलेट करने की बात कर रहा था। तो tan इनवर्स हम लेके आ रहे हैं इसको, हालांकि वैसे वन लेकर के चल रहे हैं, क्योंकि हमने हर मैं अगर ट्रांसफर फंक्शन की बात कर रहा हूं एच ऑफ जे ओमेगा की, तो इसको हम जीरो ले लिया हमने और इसको वन ले लिया, नेगेटिव या पॉजिटिव को हमने फेज के हिसाब से समझा तो हमने माइनस जे लिया। तो बट मैं अभी हाल फिलहाल इसको ऐसे समझा रहा हूं, एक्स प्लस जे ओमेगा, मैं तो जनरल सोच ले रहा हूं, तो मैं बोलूंगा ओमेगा ग्रेटर देन जीरो पे मींस पॉजिटिव होने पर ओमेगा बाय एक्स, और अगर ओमेगा लेस देन जीरो है तो मैं बोलूंगा tan inverse omega by x but negative value के साथ।
है ना। और अगर ऐसा बोला मैंने तो अभी तक मैंने जो सोचा पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी के लिए माइनस नाइनटी बन रहा है, तो नेगेटिव फ्रीक्वेंसी के minus of minus ninety means plus ninety बन जाएगा। हम ऐसा नहीं चाहते, ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते। तो फिर नेगेटिव वाली फ्रीक्वेंसीज के लिए कुछ अलग ट्रांसफर फंक्शन लूं मैं और पॉजिटिव वाले के लिए कुछ अलग ट्रांसफर फंक्शन लूं, तब मेरा काम हो पाएगा। तो मैं नेगेटिव वाली फ्रीक्वेंसीज के लिए मैंने, सॉरी पॉजिटिव वाली फ्रीक्वेंसी के लिए मेरा जो चूज करना था मुझे, मेरा सिलेक्शन था वो बिल्कुल सफल हो गया। मैंने एक्स जीरो लिया और ये इमेजिनरी के साथ जो टर्म, भाई ये ओमेगा क्यों शो किया है मैंने समझाया ना, क्योंकि मुझे हर ओमेगा के लिए बात करनी है और ट्रांसफर फंक्शन जो आता है वो ओमेगा से रिलेट होकर के आता है। तो मैं अगर ओमेगा पॉजिटिव्स के लिए बात कर रहा था तो इस सिलेक्शन में जे के साथ माइनस करने से काम हो गया। अगर मैं इस सिलेक्शन में बात करूंगा तो फिर मुझे जीरो प्लस जे लेना होगा। समझा देता हूं मैं। अब आप बोलोगे tan inverse imaginary part by real part means 90 degree का नेगेटिव हो गया ना अभी। ये हमें, ये अभी ओमेगा की डिफरेंट वैल्यूज ये पकड़ा के गई ना हमें कि जब ओमेगा पॉजिटिव है तो जैसा है वैसा बोलेंगे आप, जब ओमेगा नेगेटिव है तो जैसा बनकर के आ रहा है उसका नेगेटिव बोलेंगे। यहां पर पॉजिटिव 90 का नेगेटिव बोलेंगे आप, माइनस नाइनटी, तो माइनस नाइनटी फेज बन जाएगा। इसलिए आपको पॉजिटिव फ्रीक्वेंसीज के लिए माइनस जे बात करना है, real part zero, imaginary part बिल्कुल माइनस वन के साथ माइनस जे, और पॉजिटिव की बजाय नेगेटिव फ्रीक्वेंसी के लिए बात करें तो रियल पार्ट जीरो है, इमेजिनरी पार्ट प्योर इमेजिनरी है और प्लस जे के साथ है। तो हम इसी एक्सिस पर, मैं इसको प्योर इमेजिनरी एक्सिस लेकर के चल रहा हूं, तो मैं यहाँ पे प्लस जे के साथ बात कर सकता हूं। तो ये होगा हमारा हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मर का ट्रांसफर फंक्शन का एक्सप्रेशन नहीं बल्कि डायग्रामेटिकल रिप्रेजेंटेशन। डायग्राम के साथ बताया मैंने। अब आपको अगर ये डायग्राम के साथ ये फंक्शन शो कर दिया है तो इसको मैथमेटिकली भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। क्या आपको एक सिग्नल याद आ रहा होगा, सिग्नम फंक्शन, सिंघम नहीं सिग्नम याद आ रहा होगा ना, ऐसा करके बोलते हैं आप एस जी एन टी। कैसा होता है, अगर ये टी बोल दिया मैंने तो टाइम स्केल पर होता है, अगर मैंने टी बोल दिया तो टाइम स्केल पर होता है, और टी की वैल्यूज अगर पॉजिटिव हैं तो वैल्यू वन होती है, टी की वैल्यूज अगर नेगेटिव है तो वैल्यू माइनस वन होती है। ऐसा कुछ होता है, कुछ कुछ ऐसा नजर आ रहा है कि एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव, लेकिन एक्चुअल में ये यहां पॉजिटिव के बजाय नेगेटिव हो रहा है और यहां नेगेटिव के बजाय पॉजिटिव हो रहा है, तो इसका नेगेटिव मल्टीपल कर देता मैं तो फिर ऐसा उल्टा हो जाता, इधर नेगेटिव के बजाय पॉजिटिव और इधर पॉजिटिव के बजाय नेगेटिव। लेकिन मैं वन माइनस वन वैल्यू के साथ नहीं चाहता हूं, मैं चाहता हूं जे माइनस जे वैल्यू के साथ। तो चलिए जे मल्टीपल कर देते हैं। जब जे मल्टीपल करेंगे तो जहां जहां पे वन है वन का जे मल्टीपल, जहां जहां माइनस वन है माइनस वन का जे मल्टीपल माइनस जे। मतलब इस H of J omega को आप दूसरी फॉर्म में ऐसे कह सकते हो minus J of signum T scale पर नहीं, अब ये ओमेगा स्केल है, ओमेगा। ये बन गया हमारा हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मर का ट्रांसफर फंक्शन। अब आगे से आपको देखो क्वेश्चंस ऐसे बनना मतलब बहुत एडवांस लेवल के क्वेश्चन बनना। अब आगे से आपको कोई सिग्नल कैसा भी दे दे एक्स टी, आपको अगर एक्स कैप टी चाहिए तो आप दूसरे तरीके कुछ से चलोगे। कैसे चलोगे? आपको इस हिल्बर्ट ट्रांसफार्मर का ट्रांसफर फंक्शन पता है minus J of signum omega. आप क्या कर लोगे, इस एक्स टी का भी फूरियर ट्रांसफॉर्म कर लोगे। आपको पत-, पता है ना, कोई भी सिस्टम है उस सिस्टम के ट्रांसफर फंक्शन के बजाय उसी को टाइम डोमेन में हम इंपल्स रेस्पॉन्स बोल देते हैं। एक सिस्टम जिसका कुछ ट्रांसफर फंक्शन है इसका इनवर्स ट्रांसफॉर्म करें तो इंपल्स रेस्पॉन्स। आपको पता है जो आउटपुट होता है मींस एक्स कैप टी जो होगा वो इसके इनपुट एक्स टी और इसके इंपल्स रेस्पॉन्स एच टी का कॉन्वोल्यूशन है। हमने समझा फूरियर ट्रांसफॉर्म की प्रॉपर्टी, टाइम डोमेन में कॉन्वोल्यूशन शो करके आउटपुट का टाइम डोमेन बन रहा है ना, तो आउटपुट का फ्रीक्वेंसी डोमेन जो बनेगा वो बनेगा जो भी हमें एक्स टी दे रखा है इसका फ्रीक्वेंसी डोमेन में जो बन रहा है, और जो भी हमें टाइम डोमेन, अ, में एच टी था इसका फ्रीक्वेंसी डोमेन में एच जे ओमेगा जो बन रहा है, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन। एच जे ओमेगा क्या होता है अब हमने समझ लिया, रट करके रख लेते हैं। एक्स टी जैसा दिया जाएगा उसका फूरियर ट्रांसफॉर्म करेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई करके आउटपुट का फूरियर ट्रांसफॉर्म आ जाएगा। आउटपुट का मीन्स हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म होकर के रिजल्ट क्या हो रहा है जो हमसे पूछा है उसका फूरियर ट्रांसफॉर्म। लेकिन हमसे तो result means Hilbert transform means time domain में ही पूछा, हमने बोला ना हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म क्या करता है, टाइम डोमेन को दूसरे टाइम डोमेन में कन्वर्ट करता है। तो हम इसका अब इनवर्स फूरियर ट्रांसफॉर्म कैलकुलेट करके इनवर्स फूरियर ट्रांसफॉर्म एक स्टेप और करेंगे और उसके बाद एक्स कैप टी तक पहुंच जाएंगे। क्लियर हुई होगी बातें, ठीक है। अब इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स काफी लंबा हो जाएगा ये लेक्चर, ठीक है। हालांकि प्रॉब्लम्स इससे रिलेटेड आई नहीं है एग्जाम्स में, फिर भी हमें डिस्कस कर लेनी चाहिए, तैयार हो जाना चाहिए कि एडवांस लेवल की प्रॉब्लम अगर कोई पूछ ले तो हम तैयार रहें, प्रिपेयर रहें उसके लिए। तो ये लेक्चर थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। हम आगे डिस्कस करने वाले हैं कम्युनिकेशन सिस्टम में हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म का यूज आने वाला है, तो वहीं कहीं पर एक क्वेश्चन इसका और डिस्कस कर लेंगे, कोई सिग्नल लेकर के। प्रोसेस क्लियर हो गई है। अब मैं यहीं पर क्वेश्चन डिस्कस कर लूंगा तो उसका मतलब हो जाएगा आपको चम्मच से दूध पिला रहा हूं मैं, स्पून फीडिंग नहीं करनी है। तो अब इस प्रोसेस को, प्रोसीजर को अपने माइंड में रखिएगा। हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्म क्या होता है हमने डिस्कस किया, हिल्बर्ट ट्रांसफॉर्मेशन से रिजल्ट क्या होना चाहिए, उसके लिए ट्रांसफॉर्मेशन क्या होना चाहिए वो हमने डिस्कस किया, ये याद रख लेना आप, आप मैं वापस नहीं रिलेट करके बताऊंगा, और अभी मैं इसलिए नहीं बता रहा कि अभी तो फिर ऐसे ही आप डायरेक्टली स्पून फीडिंग हो जाएगी। तो कभी हम इससे रिलेटेड प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे, आपके माइंड में मेरे सॉल्यूशन से पहले प्रोसीजर चलना चाहिए। आप सामने होते तो मैं आपको एज असाइनमेंट क्लास में रुक करके बोलता कि करिए, लेकिन जब हम वो क्वेश्चंस कर रहे होंगे तो आपका ये दायित्व तो बन जाता है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने, अपने साथ थोड़े से लॉयल रहें और उस टाइम पर पॉज लेकर के क्वेश्चंस को करिएगा। तो हमने यहाँ पर अभी बेसिक जो कम्युनिकेशन सिस्टम के लिए जरूरत पड़ती है सिग्नल्स एंड सिस्टम्स की, वो कवर कर ली है जहां तक मुझे जो जो चीजें याद आई हैं। एक चीज और थोड़ी सी रह गई, कॉन्वोल्यूशन, तो मैं उस कॉन्वोल्यूशन को अभी पूरा डिस्कस करके एक लेक्चर नहीं करने वाला हूं, हमें जरूरत पड़ेगी आगे जाके तो वहां पर मैं साथ साथ में डिस्कस करूंगा। लेकिन जब मुझे, मैंने बोल दिया आपको कि कॉन्वोल्यूशन की जरूरत पड़ने वाली है, तो अब आपको कॉन्वोल्यूशन एक बार रिवाइज जरूर कर लेना है, ठीक है। अब अगले लेक्चर से हम स्टार्ट करने वाले हैं एक्चुअल में कम्युनिकेशन सिस्टम्स, ठीक है। ये बेसिक वाला पार्ट केवल हमने जड़ें मजबूत की हैं अपनी, अब हम उसके बाद बिल्डिंग बनाना स्टार्ट करेंगे कम्युनिकेशन सिस्टम्स की। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एनालॉग कम्युनिकेशन के फर्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।